दोस्तों श्री राधे जैश्री किष्णा आईए आपको ठाकुर जी के चर्णों के दर्शन से और पूरे दर्शन कराएंगे पहले ठाकुर जी के चरम देख लीजिए ये पीछे के देख लीजिए चरम पैर की उंगलियां ठाकुर जी के बहुत अच्छी पैरों की उंगलियां दी है ये देखिए ये ना भी है ठाकुर जी की और इधर को जैनेव दिया गया है और हातों की उंगली देख लीजिए ठाकुर जी का फेस देख लीजिए कितना प्यारा है ठाकुर जी की आईब्रो तिलक बाल कान नाक भी देख लीजिए कितनी प्यारी है और होट देख लीजिए होट कितने प्यारी बनाए है ठाकुर जी के मुस्कुराते हुए और सबसे महिन चीज है कि ठाकुर जी शाम रंग के हैं तो थोड़ा सा कलर हमने शाम रंग का भी इनमें दिया हुआ है और नीचे का जो ब्रेग्राउंड है यह कौन सा कलर है सलेटी कलर का दिया हुआ है आईए हम पीछे का भी आपको दिखाते हैं ठाकुर जी का यह देखिए कपड़े आप रहत आसानी से पहना सकते हैं इनको और पीछे का भी ब्रेग्राउंड आप देख सकते हैं हाथ वगर हैं बिल्कुल गोल है यह चोटी देख लीजिए पूरा अच्छे से डिजाइन बनाया हुआ है और पीछे भी जनव दिया गया है यह देख लीजिए लंगोट भी है और पूरे एक एक कट्स दिखाएं ठाकुर जी के बहुत ही शानदार मूर्ती है यदि आपको सुन्दर लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें सस्क्राइबर करें लाइक करें इनमें अभी नाखुन भी बनेगा अभी लेमनेशन भी लगेगा यह देख लीजिए बहुत ही प्यारे ठाकुर जी की मूर्ती है यह असली मकराने मार्बल में बनी हुई है यह देख लिए यह आपको श्याम रंग की सेडिंग भी बोड़ी पे लगाई हुई है यह देख लीजिए तो ठाकुर जी का यह अदभुत शंगा अब अपन राधा रानी की मूर्ती दिखाने जा रहे है यह देखिए बहुत ही प्यारी मूर्ती है और देखिए कितनी चमक भी आ रही है मार्बल में यह बहुत अच्छा श्याइनिंग वाला मार्बल है अब यह और भी आपको दिखाता हूँ राधा रानी को दिखाऊ गया क्रिशन जी बना लो ठाको उंगली बना लो अभी रुकिए आपको राधा जी का भी श्रंगार का हम दिखा रहे हैं आपको इस मूर्ती में आपको हमने एक एक चीज दिखाया हुआ है और यह भी देखिए राधा रानी का भी आपको अध्भुस शंगार दिखेगा पहले चर्णों से आते हैं इसका भी बैक्राउंड सलेटी रंग का दिया हुआ है इसमें अभी डिजाइन बनेगा जैसे कालीन वगरे में डिजाइन आता है इस प्रकार से ऐसा कुछ डिजाइन इसमें बनेगा और यदि आप चाहते हैं तो राधा जी के ब्लाउज वगरा भी बन जाएंगे यह देखिए उंगली भी एक एक चीज दिखाई हुई है यह देखि कितनी प्यारी अमली इसमें दिखाई गई है पंजे वगरा देख लीजिए और राधा रानी का आखें और आइब्रो तिलक भी ऐसा ही बनेगा तिलक भी है देखो यह मैं थोड़ा सब बिंदी बिंदी लगा दी जो बुना दी लगा दी ना लगा दी लगा पूरे अच्छे से है मकराना मर्बल में है कान अच्छे बने हुए है और चोटी बी देख लीजिया पीछे का भी आप बेगरांड देख सकते हैं जाद दी वीडिय अच्छी लगे चैनल को सस्क्राइबर करें लाइक करें शेयर करें देख लिजिए शाइड से भी देख लिजिए बहुत ही सुन्दर मूर्थी का निर्मान हुआ है यह मूर्थी श्री साय मूर्थियाट राजस्थान अलवर यह देख लिजिए नाक वगरा भी कितनी अच्छी बनी निरादा जी की आइब्रो वगरा और होट भी कितने सुन्दर हैं मुस्कुराते हुए नाभी भी देख लिजिए अभी इनमें जब आप कपड़े से शंगार करेंगे तो बेहदी खुबसुरत मूर्थी निखर के आएगी आगे की वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सस्क्राइब पर जरू करें जिससे आपको हमारी अगली वीडियो जल्दी ही मिल सकाएं कि अन्ति में कहना जी के भी एक दर्शन कर लीजिए अच्छे साथ मिनट के बजारी करेंगे करेंगे करेंगे